ABPS NEWS.
नमस्कार, हमारा खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आज हमारे साथ में कासगंज से विधायक श्री देवेंद्र प्रताप सिंह जी हैं, जिनसे आज हम बात करेंगे गांव को लेकर के। विधायक जी, आपका स्वागत है हमारे चैनल में।
धन्यवाद।
विधायक जी, सबसे पहला सवाल मेरा, आज़ादी के 70 वर्ष बाद भी गांव की अभी वही स्थिति है जो पहले थी, इसके बारे में आप और आपकी सरकार क्या?
हमारी सरकार, माननीय मोदी जी की सरकार, माननीय योगी जी की सरकार, इस सरकार से पहले मैं पिछले अतीत में ले जाना चाहूँगा कि जब भारतीय जनता पार्टी की 91 में पहली बार सरकार बनी, उसके मुखिया थे माननीय कल्याण सिंह जी। तो कल्याण सिंह जी ने पहला, पहली बार गांव को एक, गांव पंचायत को एक मजबूत बनाने का काम किया और पंचायतों को जो अधिकार माननीय कल्याण सिंह जी ने, माननीय कल्याण सिंह माने भारतीय जनता पार्टी ने जो अधिकार दिए, उन अधिकारों के तहत ही आज ग्राम पंचायतें मजबूत हुई हैं। और उन्होंने ग्राम पंचायत और उसके बाद क्षेत्र पंचायत, क्षेत्र पंचायत के बाद जिला पंचायत, तीनों पंचायतों को एक सरकार के रूप में माना था। एक सरकार के रूप में उन्हें शक्तिशाली बनाया, उन्हें अधिकार दिए और उन्हें उस डायरेक्ट पैसा उनके पास भेजने का एक जो निर्णय लिया था, वो एक ऐसे कहिए कि प्रदेश में, प्रदेश के उसमें एक ऐसा निर्णय था जिसमें पंचायतों को भव्य और ताकतवर बनाने में एक अहम भूमिका निभाई थी। वो निर्णय लिया था माननीय कल्याण सिंह जी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने।
और दूसरा सवाल, हमारे कई सारे रिपोर्टर गांव की तरफ गए तो वहां पे काफी कुछ कमी देखने को मिली। जैसे ही हम बात कर लें शिक्षा को लेकर के, तो शिक्षा के क्षेत्र में स्कूलों में गए तो वहां पे अध्यापकों की कमी दिखी, तो इसके लिए सरकार क्या कर रही है?
अध्यापकों की कमी पिछली पंद्रह वर्ष से जो सरकार है गलत लाइन पर चलती रही है, केवल सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए जो काम करती नहीं है, उसका नतीजा पंद्रह साल बाद दिखाई दे रहा है। आज हमारे मुख्यमंत्री माननीय योगी जी, हमारे प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी शिक्षा के स्तर पर, शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर, सफाई पर जो जोर दे रहे हैं, उसके पीछे रीजन यही है कि पंद्रह साल से सारी संस्थाएं जो शिक्षा से जुड़ी हुई थी वो मृतप्राय हैं, क्योंकि पिछली दोनों सरकारों ने दस वर्ष, पंद्रह वर्ष का समय बहुत समय होता है। जो बच्चा पंद्रह वर्ष पहले हाई स्कूल में था, आज वो पैंतीस वर्ष का हो गया, तो उसकी जवानी उस समय में चली गई जहां नकल के ऊपर आधारित हो गए। और जब नकल पर कोई भी व्यक्ति डिपेंड हो जाता है तो शिक्षा की तरफ उसका आकर्षण नहीं रहता है। उसी का नतीजा आज ये है कि आज हमारा प्रदेश सबसे ज़्यादा नौजवानों का प्रदेश होने के बाद भी अन्य प्रदेशों से कमज़ोर प्रदेश, शिक्षा के उसमें गुणवत्ता जो डाउन कर दी थी माननीय मुलायम सिंह जी के समय, माननीय अखिलेश जी के समय, मायावती जी के समय में, एक उत्तर प्रदेश के परीक्षार्थी को और शिक्षा ग्रहण करने वाले को, और जब कहीं कंपटीशन में जाता था उसने लगता था कि ये उत्तर प्रदेश से आया है, कंप्यूटर विद्यार्थी वहाँ से आया है, तो उसके प्रति बड़े अजीब सी निगाह से इंटरव्यू में बैठे लोग देखते थे कि वहाँ तो शिक्षा का स्तर कुछ है ही नहीं, वहाँ से तो नकल से ही अगर सत्तर परसेंट, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट नंबर लेके आए तो इन्हें खुद पता नहीं होगा कौन कौन से सब्जेक्ट में हम पास हो के आए, किस सब्जेक्ट में हमने परीक्षा दी थी, हमें हमारा परीक्षा केंद्र कौन सा रहा था। इस तरह की स्थिति पिछली सरकारों ने पैदा की है। अब आप एकदम चाहो कि पूरे प्रदेश का आमूलचूल परिवर्तन माननीय योगी जी एक वर्ष में या एक महीने में तुरंत कर देंगे, ऐसा नहीं है। अब धीमे धीमे परिवर्तन हो रहा है। अभी देखिए पिछली सरकार में पूरे प्रदेश में छात्र संख्या प्राइमरी की एक लाख ती, एक करोड़ तीस लाख थी और आज योगी जी के नौ महीना व्यतीत होने जा रहे हैं, जो छात्र संख्या है वो एक करोड़ चौवन लाख पहुंच गई है। चौबीस लाख छात्र संख्या बढ़ी, वो कहाँ से बढ़ी? अब छात्रों के प्रति समझ लीजिए कि पिछली सरकारों ने जो ड्रेस दी थी वो ड्रेस इस तरह की थी कि अगर बच्चा पहन के जाता था तो बच्चे को अपने आप में हीन भावना पैदा होती थी। उसकी ड्रेस को देख के जो भी देखता था उस ड्रेस को देखने के बाद भी उसे अजीब ऐसा लगता था कि ये क्या बना दिए बेचारे बच्चे, मतलब उनके हाथ में कटोरा होता था, वो होमगार्ड की जैसी वर्दी पहने हुए गए, उन्हें केवल इतना याद था कि हमें वहाँ खाने के लिए चावल मिलेगा, उसके खाने के बाद घर को चल दिए। उन्हें शिक्षा का कोई शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार आया है, बच्चों की ड्रेस में सुधार आया है। माननीय योगी जी ने जूता दिया है, मोजा दिया है, ड्रेस ऐसी दी है कि पब्लिक स्कूल के बच्चों से अब कंपटीशन करने में प्राइमरी के बच्चे को हिरासमेंट महसूस नहीं होगा। इतना सब कुछ करने के बाद भी योगी जी ने सबको स्वेटर वितरित कराया है ठंड से बचने के लिए। और बच्चों में ये ये तो अभी बानगी है, योगी जी की इतनी बृहत योजनाएं, माननीय मोदी जी की इतनी बृहत योजनाएं कि आप देखिएगा अगले वर्ष में आपको आमूल चूल परिवर्तन दिखाई देगा। बहुत सारी समस्याओं, जब कोई मकान टूटा हुआ मिलता है उसे बनाने में समय तो लगता ही है।
और तीसरा हमने देखा कि ब्लॉक से जुड़ी हुई एक जैसे सचिव हैं, एक सचिव पे तीन तीन ग्राम सभाओं का बोझ है, तो इसके लिए सरकार क्या कर रही है?
जब पिछले समय में जो भर्तियाँ की गई, उन भर्तियों में पिछली सरकारों ने इतनी अनियमितताएँ की थी, जो उसके लिए कंप्यूटर था वो पीछे धकेल दिया गया और जो उसके लिए अनुपयुक्त थे वो लोग आगे आ गए, इसलिए उन भर्तियों पर कोर्ट द्वारा रोक लग गई। अब सारी भर्तियाँ खुल गई हैं, अगले एक वर्ष में इतना वो हो जाएगा कि जो इस समय तीन तीन पंचायतें, एक एक, एक पंचायत पर दो दो लोग हो जाएँगे। आप इतना देखिए कि उन्होंने, माननीय हमारे योगी जी ने, मुख्यमंत्री जी ने वो योजना बनाई है कि हर पंचायत पर उसकी देखरेख करने वाला अलग होगा, टेक्निकल व्यक्ति अलग होगा। पंचायतों को वो दर्जा देने जा रहे हैं, पंचायतों के प्रधानों को अनावश्यक जो परेशानियाँ होती थी उन परेशानियों के लिए माननीय मोदी जी ने ये कह दिया है कि अनावश्यक किसी भी प्रधान को प्रताड़ित नहीं किया जाएगा, अनावश्यक किसी प्रधान को परेशान नहीं किया जाएगा। लेकिन इसके पीछे ये भी और समझ लीजिए कि उनका संदेश ये भी है कि अनावश्यक रूप से धन को कोई भी खा भी नहीं सकता, उसके हर चीज़ का हिसाब चाहिए। कंप्यूटराइज कर दिया गया है, आप जितना हिसाब देते जाएँगे उतना पर्याप्त मात्रा में धन निर्गत होता जाएगा, काम कराते जाइए, विकास कराते जाइए। ऐसे माननीय योगी जी, ऐसे माननीय मोदी जी, दोनों के उसमें देश बहुत तेज़ी से तरक्की करेगा। लेकिन 15-20 साल का डैमेज मिला है, उसे सुधरने के लिए कुछ समय तो मिलना चाहिए।
स्वच्छ भारत अभियान के तहत एक केंद्र सरकार की योजना अभी चल रही है गाँव में और उसमें लाभार्थी के खाते में सीधा पैसा जा रहा है और यदि वह शौचालय नहीं बनाता है लाभार्थी तो एफआईआर जो है प्रधान के खिलाफ होती है, ऐसा
नहीं? प्रधान के खिलाफ एफआईआर होने का पर्पज है कि जब लाभार्थी को पैसा दिया जाएगा और लाभार्थी से पैसा वापस ले लिया जाएगा तो प्रधान उसका वो होगा, दोषी माना जाएगा। अगर लाभार्थी के खाते में पैसा गया और लाभार्थी ये कह रहा है ये पैसा मेरे पास आया है तो प्रधान एफआईआर नहीं होगी। भाई प्रधान कहीं ना कहीं अगर दोष करेगा तो दोष होने के बाद मतलब ये सरकार उस तरह की सरकार नहीं है कि मेरा व्यक्ति, मेरा एमएलए कोई भी काम करता रहे और हम उसके गुणगान करते रहे, ऐसा नहीं हो सकता। ये दोनों ही संत पुरुष हैं, महान पुरुष हैं और दोनों की महान सोच ये है कि मेरी आम जनता, आम जनता के लिए एमएलए बने हो, आम जनता के लिए प्रधान बने हो, आम जनता के लिए सारा सिस्टम बना है, पार्लियामेंट मेंबर भी आम जनता के लिए बना है, तो आम जनता की सेवा के हित में ज़्यादा से ज़्यादा काम होना चाहिए। और उसी के लिए वो जब स्वयं नहीं खा रहे हैं तो किसी को खाने भी नहीं देंगे, वो स्वयं सो नहीं रहे हैं तो किसी को सोने भी नहीं देंगे। उनका मतलब है मैं अगर 20 घंटे काम करूंगा तो उनका एमपी भी 18 घंटे काम करे और उनका एमएलए भी 18 घंटे काम करे। इस तरह की माननीय योगी जी की, माननीय मोदी जी की सोच है।
इस समय विपक्ष आलू आलू को लेकर के काफी कुछ चर्चा में है, तो आलू किसानों के लिए सरकार क्या कुछ करने जा रही है?
हाँ, मतलब विपक्ष की बहुत अच्छी नीति है। विपक्ष ने अपने समय में पंद्रह साल में तो कुछ किया नहीं, गन्ना किसान त्राय त्राय करके रह गया। गन्ना किसानों का पचास हजार करोड़ रुपए से ऊपर भुगतान किया है। अभी पिछले समय में गेहूं का जो खरीद हुई थी, सीधा सीधा आरटीजीएस से उसके खाते में किसान के में पैसा गया। इसी तरह से आज धान खरीदा गया है, धान का पैसा आरटीजीएस के माध्यम से सीधे उसके खाते में गया है। आलू किसान की व्यवस्था नहीं हो पाई थी, अब की बार आलू किसान को भी अब मेरी सरकार ने, माननीय योगी जी ने वह किसान नीति घोषित करने जा रहे हैं और उस नीति में उसके जो प्रोडक्शन पर खर्चा आएगा उससे डोड़ा भुगतान करने की योजना है। और किसान बीमा के माध्यम से किसी भी किसान को वह उस निचले स्तर तक नहीं जाने दिया जाएगा, जैसी कि पिछली सरकारों में किसान आत्महत्या के लिए मजबूर होता रहा है। इस तरह की परिस्थिति अब अब आगे आने वाली नहीं है। जागरूकता बढ़ानी है, लोग किसानों के बीच ये संदेश भेज देना है कि तुम्हारे लिए अनन्य अनन्य ये ये योजनाएं सरकार ने रखी हैं। अभी <coughs> गरीबों के इलाज के लिए अभी मोदी जी ने पाँच लाख रुपए तक के इलाज के लिए, और जिसका जो प्रीमियम होगा उसमें मात्र जो जिसका बीमा होगा उसे एक हज़ार रुपये जमा करना पड़ेगा, शेष पूरा पैसा केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार जमा करेगी। पाँच लाख की बहुत बड़ी राशि होती है और हर गरीब को उसका लाभ मिलने जा रहा है। आवास का लाभ हर गरीब को मिलने जा रहा है। माननीय योगी जी का, माननीय मोदी जी का नारा है कि 2022 तक कोई भी परिवार ऐसा नहीं रहेगा जिसके पास पक्की छत नहीं होगी, लेंटर छत देने का वायदा है। मतलब इस तरह का है। अब करके तो अब करने के लिए थोड़ा समय तो चाहिए।
जी विधायक जी, आप हमारे चैनल के माध्यम से अपनी जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे?
हम अपनी जनता से यही निवेदन करना चाहेंगे कि जिस विश्वास के साथ उन्होंने माननीय मोदी जी को वोट किया है, माननीय योगी जी को वोट किया है और माननीय योगी जी और मोदी जी के सहारे हम सब सिस्टम को उन्होंने ताकतवर बनाया। ये सिस्टम उनके लिए पूरे हृदय से, पूरी ईमानदारी से, मुस्तैदी से उनके लिए तैयार है, उनके हित में काम करेगा। कहीं भी किसी थोड़ा सिस्टम को ज़मीन तक पहुंचने के लिए समय चाहिए बस।
जी, तो ये थे हमारे साथ में कासगंज से विधायक देवेंद्र प्रताप सिंह जी ने, जिन्होंने किसान को लेकर के हमसे काफी कुछ सवाल जवाब किए और सारे सवालों का इन्होंने बड़ी बेबाकी से उत्तर दिया। आशा करते हैं कि यही बात ये सदन में उठाते रहेंगे। कैमरामैन देवराज के साथ ब्रजेश, लखनऊ।